जौनपुर के रामपुर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां सड़क हास्य में एक की हुई मौत और एक गंभीर रूप से घायल रामपुर ठाना छेतर के मईगाओं में एक ट्रक और एक बाइक के आमने शामने टक्कर हो जाने पर एक यूवक की मौत हो गई जबकि बा पाइल को इलाज के लिए अस्पताल रिफर कर दिया है सौको कबजे में लेते हुए पुस्ट मॉडम के लिए तैयारी चल रही है ट्रक चालक एवं खलासी ट्रक छोड़कर घटना अस्थल से फरार हो गये हैं मरियाहू कोतवाली के चहरपुर गाउनिवासी विनोध गौत आरा मसीन के पास पहुचा था कि बालू लादकर जौनपूर से जा रहे ट्रक के आमने सामने से टककर हो गई टककर इतना जोरदार था कि बाइक चला रहा 35 वर्षी विनोध गौतम की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जबकि पीछे बैठा 18 वर्षी शत्यंद गौतम बा जिसके बाद सूचना रामपूर थाना प्रभारी रागवेंद्र शिंग को मिली मौके पर पहुचे पुलिस कर्मियों ने ट्रक को कबजे में लेते हुए थाने भिजवाया और घायल सत्यंद गौतम को रामपूर सियस्सी इलाज के लिए भेजा जहां से हालत गंभीर जयना साथ वर्ष पत्नी रागनी का रो रोकर बुरा हाल है विनोध सिध्वन में चारपाई बनाने का कार करता था प्रति दिन की भाती आज भी घर से चारपाई बनाने के लिए ही जा रहा था सतेंद कुमार कहां घर है मडिया हूं कहां से आ रहे थे कहां जा रहे थे जा रहे थे बदोही क्या कुछ काम करते हैं वहां पे अच्छा कौन कौन था आपके साथ में सुरेश बिनोध नितेस आपको चोट लगी है और कौन एक्सपायर हुआ है का नाम बिनोध कहां घर कहां है मडियाहू में ही कस्बे में ही घर है चहर पूर चहर पूर अच्छा और उनके पिता का नाम क्या है जगस्पायर हुए है अच्छा तो बाइक से थे आप लोग और सामने ट्रक सामने से मरा की कैसे त्रक उदर से आ रहे थी भदोही साइड से आप लोग भदोही जा रहे थे किस जगह फिर हुआ जाने के आगे कि पहले थाने के आगे